तो भाई तुमने बहुत सारे बंदों से सुना होगा कि भाई ScreenShake यूजलेस होता है, ScreenShake का कोई काम नहीं है, वो बस शो ऑफ के लिए होता है। और वहीं पे तुमने बहुत सारे बंदों से ये सुना होगा कि भाई ScreenShake यूज़ करने से बहुत ज़्यादा हेडशॉट्स कनेक्ट हो जाते हैं और भाई इवन जोनाथन भी ScreenShake का यूज़ करता है। तो भाई आज की इस वीडियो में ना मैं तुम लोगों को ये चीज़ क्लियर कर देने वाला हूँ कि भाई ScreenShake तुम लोगों को यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो भाई सबसे पहले तो मैं तुम्हें ये बता देता हूँ कि ScreenShake होता क्या है। तो भाई ScreenShake में आप अपनी जायरो की मदद से अपनी स्क्रीन को कुछ इस तरीके से शेक करते हो। अब आप अपनी स्क्रीन में बहुत तेजी से अपने थंब को टैप कर करके भी ScreenShake कर सकते हो और आप अपने किसी भी एक हाथ को बहुत तेजी से वाइब्रेट करके भी अपनी स्क्रीन को शेक कर सकते हो। अब ScreenShake भी दो तरह के होते हैं। पहला ScreenShake होता है ओवर ScreenShake और भाई इसमें ना आप अपनी स्क्रीन को बहुत ही तेजी से खुद से भाई ScreenShake करते हो। और भाई इस वाले ScreenShake को बहुत सारे मोन्टाज क्रिएटर्स यूज करते हैं और भाई ये वाला ScreenShake बिल्कुल यूजलेस होता है और भाई ये सिर्फ तभी काम करेगा जब आप लोग एम असिस्ट ऑन करके क्लासिक्स में भाई बंदों के सामने जाओगे। अगर आप लोग एम असिस्ट ऑफ करके भाई ओवर ScreenShake यूज करोगे ना भाई, तो सामने वाला बंदा अगर अच्छा खेल रहा होगा तो वो आपको बहुत ही आराम से मार देगा। इसके बाद अपना सेकंड तरह का ScreenShake आ जाता है नेचुरल ScreenShake और भाई ये ScreenShake पहले वाले ScreenShake के कंपेयर में बहुत ही कम होता है। और भाई इस वाले ScreenShake में आप जानबूझ के अपनी स्क्रीन को शेक नहीं करते हो। ये वाला ScreenShake आपको सिर्फ तभी देखने को मिलने वाला है जब आप लोग एम असिस्ट ऑफ करके खेलोगे और आप बहुत ही तेजी से सामने वाले टारगेट को ट्रेस करोगे। और भाई ये वाला ScreenShake आप लोगों ने जोनाथन के, मेरे और इवन आप लोगों ने बहुत सारे उन प्लेयर्स के गेम प्ले में नोटिस किया होगा जो लोग एम असिस्ट ऑफ करके खेलते हैं। अभी शायद आप लोगों को समझ नहीं आ रहा होगा तो मैं एग्जाम्पल के तौर पर समझा देता हूँ। अभी देखो मैंने यहाँ पे दो बंदे नॉक किए, अभी लास्ट वाला बंदा आया। अभी आप लोगों को शायद लग रहा होगा कि भाई यहाँ पे मैंने ScreenShake का यूज किया है, पर भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो भाई अभी तुम लोग स्लो मोशन में देखो और अभी तुम लोग मेरे एम पे फोकस करना। अभी देखो बंदा अंदर घुसा, बंदा राइट में गया, मेरा एम अभी भी लेफ्ट में है। मैंने फटाफट से अपना एम फ्लिक करा, जैसे ही बंदा लेफ्ट में जाना शुरू करा मेरा एम अभी भी राइट में है। फिर से मैंने दोबारा से बंदे के ऊपर अपना एम फ्लिक करा। और भाई ये इसीलिए है क्योंकि मैं एम असिस्ट ऑफ खेल रहा हूँ। अगर मेरा एम असिस्ट ऑन होता ना तो भाई मेरा बिल्कुल बंदे के ऊपर ही एम रहता और मेरा एम वहां से हिलता ही नहीं। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि भाई जो भी बंदा एम असिस्ट ऑफ खेल रहा है ना उसको भाई पॉइंट टू पॉइंट बंदे को ट्रेस करना होता है। और भाई जब भी सामने वाला बंदा बहुत ही तेजी से एनिमी को ट्रेस करता है तो देखने वाले को लगता है कि भाई वो ScreenShake कर रहा है, पर भाई वो ScreenShake नहीं होता, वो एक्चुअली में उसका फास्ट एम ट्रांसफर होता है। तो चलो मैं तुम्हें बता देता हूँ कि भाई क्या ScreenShake यूज करने से आपके हेडशॉट्स कनेक्ट होंगे, क्योंकि भाई बहुत सारे बंदों को लगता है कि भाई ScreenShake करेंगे तो भाई उससे हमारे हेडशॉट्स लगने स्टार्ट हो जाएंगे। तो भाई देखो तुम्हारे हेडशॉट्स कनेक्ट होंगे या कनेक्ट नहीं होंगे ये चीज़ डिपेंड करती है तुम्हारे क्रॉसहेयर प्लेसमेंट पे। अब अगर तुम अपना क्रॉसहेयर भाई सामने वाले बंदे की चेस्ट पे रख के गोली चलाओगे ना तो भाई तुम्हारे हेडशॉट्स कनेक्ट नहीं होने वाले, भले ही तुम ScreenShake मारो और तुक्के से एक दो कनेक्ट हो गए तो बात अलग है। पर वहीं पे अगर तुम अपना क्रॉसहेयर भाई सामने वाले बंदे के भाई हेड पे रख के गोली चलाते हो तो भाई तुम ScreenShake मारोगे तो भी तुम्हारे कनेक्ट होंगे और ScreenShake नहीं करोगे तो भी तुम्हारे कनेक्ट होंगे। मतलब कि तुम्हारे हेडशॉट्स तुम्हारे क्रॉसहेयर के प्लेसमेंट पे डिपेंड करता है, ना कि ScreenShake पे।
और भाई अगर तुम्हारे सामने बंदा मूवमेंट नहीं दे रहा है, मतलब सीधा खड़ा हुआ है, जैसे कि ट्रेन ग्राउंड में बॉट्स खड़े हुए हैं आगे, तो तुम्हें कभी भी ScreenShake का यूज़ नहीं करना है। उस टाइम पे ना तुम्हारी ScreenShake की वजह से तुम्हारी एक्यूरेसी कम हो जाएगी। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैं ScreenShake का यूज़ नहीं कर रहा हूँ तो मेरे सारे के सारे हेड कनेक्ट हो रहे हैं। तो चलो मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपको ScreenShake यूज़ करना चाहिए या आप लोगों को ScreenShake यूज़ नहीं करना चाहिए। तो भाई देखो, अगर आप लोग मोन्टाजेस वगैरह बनाते हो या फिर आप लोग BGMI के हाईलाइट्स वगैरह निकालते हो अपने गेम प्ले के, और आप लोगों को अपना गेम प्ले मतलब थोड़ा अट्रैक्टिव बनाना होता है ना, तो उस टाइम पे आप लोग एम असिस्ट ऑन करके ओवर ScreenShake यूज़ कर सकते हो। क्योंकि अगर आप अपने कंटेंट के लिए ओवर ScreenShake कर रहे हो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर लेकिन अगर आप लोग अपना गेम प्ले इंप्रूव करना चाहते हो और आप एक अच्छा प्लेयर बनना चाहते हो तो भाई उस केस में आप लोगों को कभी भी ओवर ScreenShake नहीं करना है। आप लोगों को उस टाइम पे नेचुरल ScreenShake यूज़ करना है। अब नेचुरल ScreenShake में भी ना दो तरीके हैं। अब या तो आप लोग एम असिस्ट ऑफ करके खेलो और भाई अपना एम ट्रांसफर आप लोग इतना ज़्यादा फास्ट कर लो कि आपके गेम प्ले में खुद से एक नेचुरल ScreenShake आ जाए। और ये वाली ScreenShake को मास्टर करने के लिए भाई आप लोगों को ना बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। पर वहीं पे एक ईजी मेथड ये है कि भाई आप लोग ना खुद से ScreenShake दो, पर आपका ScreenShake इतना कम होना चाहिए कि भाई आपका एम उससे इफेक्ट ना हो। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई बंदा राइट में है और आप लेफ्ट में ScreenShake मार रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसा कि आप लोग इस क्लिप में देख सकते हो, जितना ScreenShake मैं यहाँ पे दे रहा हूँ ना, सिर्फ इतना ही ScreenShake आप लोगों को देना है। अब अगर आप इतना कम ScreenShake दोगे ना तो उसका फायदा ये रहेगा कि भाई आपका एक्चुअल एम तो खराब नहीं होगा, साथ ही साथ बंदा अगर हल्का फुल्का मूवमेंट देता भी है ना तो भाई उसको आप ईजिली ट्रेस कर लोगे। और भाई अगर तुम्हारा ओपोनेंट शॉर्ट जिगल यूज कर रहा है और भाई तुम्हारी ठीक ठाक प्रैक्टिस हो गई है ना अगर इस वाले ScreenShake पे, तो भाई तुम सामने वाले बंदे को बहुत ही आराम से नॉक कर पाओगे। तो चलो अब मैं तुम्हें ये बता देता हूँ कि तुम्हें ScreenShake कब कब यूज करना है और कब कब यूज नहीं करना है। तो भाई देखो, अगर ओपोनेंट तुमसे बहुत ज्यादा क्लोज है, for example five to seven metre अगर तुमसे बंदा दूर है, तो उस टाइम पे तुम लोग ScreenShake का यूज कर सकते हो। पर भाई अगर बंदा तुमसे बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे है, फॉर एग्जाम्पल पंद्रह से बीस मीटर दूर की फाइट में तुम लोग हिप फायर में फाइट ले रहे हो, तो भाई उस टाइम पे तुम्हें ScreenShake का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि उससे ना तुम्हारी स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। और भाई अगर बंदा तुमसे दूर है और तुम ScreenShake कर रहे हो ना, तो भाई हो सकता है कि एक दो बार तुक्के से तुम लोग सामने वाले बंदे को मार दो, पर मोस्ट ऑफ द टाइम तुम वो फाइट हारने वाले हो। अब ये तो हो गई बेसिक सी बातें। अब मैं तुम्हें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ। भाई ScreenShake ना तुम्हें हर सिचुएशन में यूज़ नहीं करना होता। कभी कभी ऐसा होता है कि भाई ScreenShake आप उस सिचुएशन में यूज़ करते हो और भाई आपका एम वहाँ पे चोक हो जाता है। तो भाई ScreenShake आपको कब यूज़ करना है और कब यूज़ नहीं करना है, ये चीज़ आपको तब समझ आएगी जब आप खुद से उस चीज़ को प्रैक्टिस करोगे। तो आप लोगों को थोड़ा टाइम लगेगा ये समझने में कि आपको ScreenShake कब यूज़ करना है और कब यूज़ नहीं करना है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। बाकी यार अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care guys.